ये वीडियो आप सबके लिए जो डिफेंस में आप ऐसे मान लीजिए Army की तैयारी कर रहे हैं, Police की तैयारी कर रहे हैं आप, या फिर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं, आप रनिंग में जो भी आप Physical की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप जो एथलेटिक्स की तैयारी कर रहे हैं, तो ये आप लोग एथलेटिक्स में तो खैर वेट के साथ में भी बहुत एडवांस चली जाती हैं वो, अभी इनको आप करके अपना काम निकाल सकते हैं। तो आपको जो भी Physical की तैयारी कर रहे हैं उन सभी में आपको ये exercise काम में आने वाली, चाहे Army हो, Police हो, SSC GD हो, दिल्ली Police हो, या कोई भी आपके स्टेट का कोई भी Physical का जो आपका Physical हो। तो इस वीडियो को आप बड़े ध्यान से देखें और जो मैं बातें बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनें। जय हिंद। जय हिंद। Mukut physical academy में आप सभी का स्वागत है और आप सभी के लिए बहुत शानदार वीडियो लेकर मैं आ चुका हूँ। अभी आप लोगों को जल्दी से जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन प्रेस कर देना है। पहली बार वीडियो आप देखने आए हैं तो प्लीज़ आपको मैं बता देता हूं, आप बहुत अच्छी जगह आ चुके हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी वीडियो बनेगी वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे, इसलिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। तो देर नहीं करेंगे, हम वीडियो के टॉपिक पे आते हैं। आप लोगों ने टाइटल पढ़ ही लिया कि पैरों में जान कैसे आएगी। पैरों में जान आएगी exercise लगाने से, और exercise ऐसी वैसी नहीं, शानदार exercise जो मैं खुद ग्राउंड पे बच्चों को लगवाता हूँ, वही exercise मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। आपको रेगुलर आपको exercise, आपको डिफेंस से रिलेटेड, आपको exercise से रिलेटेड वीडियो मिलती रहेंगी, इसलिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो आज आप लोगों के लिए मैं जो वीडियो लेकर आया हूँ, इनमें जो exercise है, ये चार exercise आपके रनिंग में अद्वितीय इम्प्रूवमेंट लाने वाली है। जिन लोगों के पैर भरते हैं, क्योंकि आप जब दौड़ते हो तो कहते हैं सर हमारे पैर भरने लगे, पैर उठता नहीं है। तो जब आपके पैरों में पावर होगी, पैरों में जान होगी, तो पैर भी उठेगा और आपकी बॉडी में फुर्ती भी आना ज़रूरी है, फ्रिक्वेंसी भी तेज़ होना ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में आपको ये सब मिलने वाला है। आपका पैर नहीं भरेगा, आपके पैर में जान आएगी, ठीक है, आपके थाइज में जान आएगी, और जान आएगी तो स्पीड भी होगी, स्टेप भी बहुत अच्छा चलने वाला है। ये चार एक्सरसाइजों को ध्यान से देखना। अब इन चार exercise को देखिए, वीडियो स्किप ना करें, क्योंकि मैं वीडियो स्किप कर दोगे आप तो मैं जो exercise लगाते टाइम पे जो बोल रहा हूँ वो आपको समझ में नहीं आएगा कैसे लगाना है और आपको सावधानियाँ क्या रखनी है। तो मैं कुछ सावधानियाँ तो मैं अभी बता देता हूँ आपको। आपको जी ये exercise जो विंग जो नए नए रनर हैं, नए नए धावक है, जैसे मान के चलिए किसी ने अभी 10-15 दिन ही हुए हैं रनिंग स्टार्ट किए, तो प्लीज़ आप इन exercise को अभी कुछ दिन के लिए इग्नोर करें, आपको ये exercise नहीं लगानी है। हाँ, जैसे ही आपने 10 दिन अगर 15 दिन आपके निकल चुके हैं, आपने कम से कम तीन वीक, दो से तीन वीक आपका हो चुका है कंप्लीट, उसके बाद आप इन एक्सरसाइजों को एडवांस पे लेके जा सकते हैं। और इनके सेट में आपको बता देता हूँ आपको सेट कितने कितने लगाना है। स्टार्ट में आप लगभग 2 सेट लगाएं, उसके बाद में आप 5 सेट तक भी जा सकते हैं। ये exercise नॉन वेट के साथ में है, इनमें कुछ exercise वेट के साथ में लगाई जाती हैं, लेकिन जो नए धावक हैं, नए रनर हैं, वो इनको बिना वेट के साथ में ही लगाएँ, ज़्यादा बेहतर रहेगा। वेट के साथ exercise कौन कौन सी होती हैं आपको वो भी मैं आपको एक वीडियो सेपरेट जल्दी ही देने वाला हूँ, बहुत जल्दी आपको वीडियो मिल जाएगा। तो देखिए देर नहीं करते हैं। और हाँ, आप स्किप कर देते हो तो आपको क्या ना, देखिए आप बहुत सारे चैनल्स पे वीडियो देखते होंगे और वो बकवास बोलते जाते हैं, भाई कंटेंट है कंटेंट दो। जैसे आज अभी मैं बोल रहा हूँ तो आपको एक एक काम की चीज़ें बोल रहा हूँ, क्योंकि छूट जाएगी आपकी चीज़। आप, आपने वीडियो स्किप की, जो मैं इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ वो छूट जाएगी तो आपका नुकसान हो जाएगा। इसीलिए वीडियो को, अपनी वीडियो को तो कम से कम आपको स्किप नहीं करना है, ठीक है। तो देर नहीं करते हैं और चलते हैं exercise की तरफ। चार exercise हैं, वन बाई वन आपको exercise बताऊंगा, उनके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो को देखें, स्किप ना करें।
तो चलिए फर्स्ट exercise को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट exercise में आप देख पा रहे हो दोनों पैरों को बराबर के लेकर आपको जंप करना है और इस exercise को लगाते समय आप लोगों को ध्यान रखना है कि जब आप जंप कर कर ऊपर आ रहे हैं तो कम से कम नब घुटने आपके नब्बे डिग्री तक पहुँचे और आपको इसके कम से कम कम से कम तीन सेट लगाने हैं ट्वेंटी फाइव के, और आराम से आपको आहिस्ते से वापस नीचे भी उतरना है। इस exercise को आप वेट के साथ भी लगा सकते हैं, बट अगर आप नए रनर हैं तो आप इसको बिना वेट के ही लगाएं। exercise को आप बड़े ध्यान से देखें, exercise को समझें। पैर को पहले आपको किक करना, उसके बाद फिर आपको दूसरे पैर को नब्बे डिग्री तक आपको लेके जाना है। हाथों की पोजीशन का भी अच्छे से ध्यान रखना है, तब आप में इम्प्रूवमेंट अच्छा आएगा। ये exercise आपके लिए बहुत शानदार exercise होने वाली है। इस exercise से देखिए रनिंग में आप आपका हैमस्ट्रिंग मसल्स और आपकी थाइज बहुत मजबूत होना ज़रूरी है और ये exercise आपके हैमस्ट्रिंग मसल्स को बहुत शानदार ग्रिप देगी, बहुत शानदार तरीके से मजबूत करेगी। ये आपकी स्पीड बढ़ाने में, फ्रिक्वेंसी बढ़ाने में और आपके जिनके पैर भर जाते हैं उससे बचाने के लिए ये exercise बहुत शानदार है। ध्यान रहे लगभग लगभग बीस मीटर तक आपको चलते हुए ऐसे जाना है और उसके बाद रिलैक्स करना है। ऐसे आपको कम से कम तीन रेपिटेशन आपको इस exercise के लगाना है। आप धीरे धीरे स्टार्ट में कम करिए और उसके बाद में आप समय आपका जब निकलता जा रहा है, आप रनिंग कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम हो गया आपको, तो आप और लगा सकते हैं। तो आप ये फोर्थ exercise देख पा रहे हैं, ये आपने अक्सर ही exercise देखी होगी। ये जंपिंग स्कर्ट है, ये बहुत शानदार है, ये पैरों में जान डाल देती है। मतलब ऐसा मान लीजिए कि इस exercise का आपने अगर तीन से पाँच सेट अगर आप लगाते हैं तो पैरों में आप अलग ही ताकत महसूस करोगे। नेक्स्ट अगर आप वीक में कम से कम दो से तीन दिन अगर आप इन एक्सरसाइजों को अपनी रनिंग में डालते हैं तो देखिए आप में बहुत शानदार, बहुत बढ़िया इम्प्रूवमेंट आने वाला है। तो आप exercise को ऐड ज़रूर करें।
इसी के साथ इंकलाब जिंदाबाद, जय हिंद।